Hi students, welcome back to the channel. आइए बच्चों डिस्कस करते हैं क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश का पेपर जो आज ही कंडक्ट हुआ था hard zone areas of Jammu and Kashmir and Ladakh UT में। तो देखिए ये आपके पास सीरीज़ ए है, यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स आपके पास 80 मार्क्स का पेपर आता है, थ्री आवर्स का आपके पास टाइमिंग था। सेक्शन ए में आपको ऑलरेडी जानते हैं कि रीडिंग रीडिंग कंप्रीहेंशन होता है। रीडिंग कंप्रीहेंशन में आपके पास पहले एक पैसेज आता है, उसके आपको नोट्स बनाने होते हैं, नोट मेकिंग। फिर उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर टू होता है वहाँ पे आपको एक पैसेज आएगा, अनसीन पैसेज, उसमें से आपको टेन मार्क्स के क्वेश्चन दिए होंगे। This is section A, reading comprehension. Question number one को देखते हैं, ठीक है। The read the following passage carefully, make notes and summarise it with a suitable title. ठीक है, इसका नोट्स बनाने थे, समरी देनी ही और एक सूटेबल टाइटल भी देना था। ये टूरिज्म के ऊपर एक पैसेज आया हुआ है और ठीक है, काफ़ी बड़ा पैसेज होता है, इसमें से आपको इसका नोट्स और समरी बनानी है और टाइटल भी देना है साथ में। ठीक है, तो यहीं से आप इसको आराम से कर सकते थे। और ये जो क्वेश्चन नंबर वन है ये कितने का है? This is ten marks, five marks plus four marks plus one mark, ten marks का क्वेश्चन नंबर वन था। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, read the following passage carefully and answer the questions given at the end. ठीक है, ये कोई पैसेज दिया हुआ है, एक अनसीन पैसेज, और इसके एंड पे टेन आपको वन मार्क्स ईच वाले क्वेश्चन दिए हुए हैं। ठीक है, तो इसको पैसेज से निकलते हैं ये सारे क्वेश्चन, बहुत ईजी होते हैं दोनों क्वेश्चन ये। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चंस हैं, why do some buildings become popular, research shows Pisa tower is leaning annually about. ठीक है, total number of stories in the Pisa tower are, तो ये सब यहाँ से क्वेश्चन हो जाते हैं। ठीक है, ये टेन क्वेश्चंस होते हैं वन मार्क्स ईच के। तो क्वेश्चन नंबर वन भी आपको टेन मार्क्स का आता है, क्वेश्चन नंबर टू भी टेन मार्क्स का आता है, दोनों कंप्रीहेंशन हैं। अब सेक्शन बी पे चलते हैं जहाँ पर आपको राइटिंग स्किल्स और ग्रामर के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, राइटिंग स्किल्स है मोस्टली। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे देखिए, you are Rajan, Rajan are Ragini, you are the personal manager of company Technical India, draft an advertisement forty to fifty words to be published in a local newspaper for the posts of executive office executives. The applicants must have a good knowledge of computer and fluency in English. ठीक है, तो आपको एक, एक फोर्टी फिफ्टी मार्क्स का एडवर्टाइजमेंट का एक ड्राफ्ट तैयार करना था। ठीक है, और आप राजन या रागिनी अपना नाम यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। ओके, तो आप एक पर्सनल मैनेजर हैं टेक्निकल इंडिया कंपनी के, ठीक है, तो आपको एक एडवर्टाइजमेंट ड्राफ्ट करनी थी और उसको पब्लिश कराना था लोकल न्यूज़पेपर के लिए, ठीक है, ताकि आप ऑफिस एग्जीक्यूटिव्स की पोस्ट्स एडवर्टाइजमेंट कर सकें उसमें, ठीक है। और जो एप्लीकेंट्स, ठीक है, जो आपको नीड है एप्लीकेंट्स की, उनको कंप्यूटर का एक अच्छा नॉलेज होना चाहिए और फ्लुएंसी इन इंग्लिश, ठीक है। तो ये पॉइंट्स उसमें डिस्कस करने थे। एक छोटा सा 40-50 मार्क्स का आपको जस्ट छोटा सा एडवर्टाइजमेंट तैयार करना था, ठीक है। या अगर आपको ये नहीं आता था तो आर में आप कर सकते थे, your father is going to retire from his post और job this month, invite your close friend through an invitation message to the retirement party in the evening of the date of retirement. 40-50 words का 4 मार्क्स का ये क्वेश्चन था, ठीक है। तो जस्ट आप ये एक छोटा सा इनविटेशन, आ, बना सकते हो अपने फ्रेंड को, आ, आपके जो फादर हैं, ठीक है, जो जॉब्स या पोस्ट से रिटायर हो रहे हैं किसी, तो एक रिटायरमेंट पे बुला सकते हो आप अपने फ्रेंड को थ्रू एन इनविटेशन। एक छोटा सा इनविटेशन आपको तैयार करना था 40-50 मार्क्स का, ठीक है। तो this is question number 3, आपको 4 मार्क्स का था। उसी तरह क्वेश्चन नंबर 4 जो है वो भी आया हुआ है, यू आर राजेश और Suhail, the sports secretary of your school, as discussed and approved in a meeting with the principal, write a letter to Merchants National Prime Sports Jammu Srinagar requesting them to supply their trade catalogue for placing order for the sports items required by the school. Mention some of the items required, discount if any on the catalog, prices and the mode of the payment etc. 120 to 150 words के अराउंड, ठीक है, 120 से 150 वर्ड्स का आपको एक लेटर तैयार करना था, ठीक है। और लेटर किसको भेजना है? M S national prime sports Jammu या श्रीनगर के लिए भेज सकते थे आप, ठीक है। इनके ना, इनके लिए लेटर भेजना था। और कौन भेजेगा, आप इस वक्त आप, आपका नाम राजेश या सुहेल लेना है आपको, और स्पोर्ट्स सेक्रेटरी हैं अपने स्कूल के, ठीक है, स्पोर्ट्स सेक्रेटरी फॉर स्कूल, तो वो बन के आपको लेटर भेजना था M S national sports prime sports Jammu या श्रीनगर को, ठीक है, जम्मू या श्रीनगर कोई भी ले लो, ओके। उसमें मेंशंस करना था आपको पूरा कैटलॉग, स्पोर्ट्स आइटम क्या क्या चाहिए आपको, आपके स्कूल को, तो वो आप कर सकते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4, या अगर ये नहीं आता आपको तो आर में आप कर सकते थे, write a letter to the editor of a reputed local newspaper highlighting the issue of environmental pollution, ठीक है, environmental pollution at various local picnic spots, mostly by the visitors and in indifference of the man management. Also suggest some possible measures. ठीक है, तो इतना ही, इतना ही वर्ड्स का 120 टू 150 वर्ड्स का ही आपको एक लेटर, ठीक है, देना था एडिटर को, एडिटर के नाम को, आ, किसी लोकल न्यूज़पेपर के जो एडिटर है, एडिटर के नाम एक लेटर भेजना था जिसमें आपको जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन हो रहा है लोकल पिकनिक स्पॉट्स पे, ठीक है, उसको हाईलाइट करना था। और ये कैसे हो रहा है pollution, mostly by the visitors and the indifference of the management, ठीक है, ये पॉइंट्स उसमें ऐड करने थे। और कुछ पॉसिबल मेजर्स अगर आप सजेस्ट कर सकते हैं तो वो भी आपको दो तीन लाइन ऐड करके बताना था। सिक्स मार्क्स का ये क्वेश्चन था लेटर वाला। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। You are you see a classified advertisement in a newspaper inviting applications for the post of English teacher for class 10th by National Public School Jammu और Srinagar. Write the resume and the covering letter, cover letter to send to the principal for the said post. ये भी 120 टू 150 वर्ड्स का लिखना था। एक रिज्यूम और साथ में कवरिंग लेटर भी तैयार करना था। एंड ये आपने एक क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट देखा किसी न्यूज़पेपर में निकली हुई थी एप्लीकेशंस और इंग्लिश टीचर की वैकेंसी या पोस्ट कह सकते हैं हम क्लास टेंथ के लिए नेशनल पब्लिक स्कूल जम्मू या नेशनल पब्लिक स्कूल श्रीनगर, जो आप सपोज आपने जम्मू श्रीनगर जो स्कूल है वो एनपीएस जम्मू या एनपीएस श्रीनगर आपने देखा, उनने ये पोस्ट क्रिएट की है, पोस्ट निकाली है। क्लास टेंथ के लिए उनको इंग्लिश टीचर चाहिए और एडवर्टाइजमेंट दिया है न्यूज़पेपर में। तो अब आपको एक रिज्यूम और एक कवरिंग लेटर भेजना है प्रिंसिपल को फॉर दिस पोस्ट, ठीक है। और इसमें याद रखना था कि फोर मार्क्स का आपको रिज्यूम के मार्क्स थे, टू मार्क्स का कवरिंग लेटर, तो ये सिक्स मार्क्स हो गया, ठीक है। और ये आपको कंपलसरी है क्वेश्चन, इसमें आर नहीं है, ठीक है। जस्ट आपको क्वेश्चन नंबर फाइव सिंगल ही आया हुआ था। Question number six, there are many Indians who came from humble origin and background but achieved great success and glory against all odds because of their hard work, skill and self-confidence and trust and perseverance. To name some of them are Dr. Abdul Kalam, M.S. Dhoni, Superstar Rajinikanth, Mary Kom and Arunima Sinha, etc. Write a personality profile of any such personality you admire the most and consider him her as a role model, a role model. ठीक है, दो ढाई सौ वर्ड्स का आपको लिखना था, दो सौ ढाई सौ वर्ड्स का, ठीक है। इनमें से आपको कोई एक रोल रोल मॉडल चुनना था और उसके पर्सनैलिटी प्रोफाइल आपको तैयार करना था।
ठीक है, जिसको आप एडमायर करते हैं इनमें से। ओके, तो ये भी आपके पास कितना मार्क्स का था देखते हैं, इसका आर तो नहीं आया, हाँ ये आर में आया हुआ है। या अगर आपको ये नहीं आता है पर्सनालिटी प्रोफाइल तैयार करना इनमें से किसी का, तो आप आर में कर सकते थे। Incidents of crime against women are increasing alarmingly, as a student editor of your school magazine write an article for the magazine on how can you help in fighting against the this evil and the sin. ये भी two thou-, two hundred to two fifty words का लिखना था। तो ये किस बेस पे है? Incidents of crime against women are increasingly, increasing alarmingly. ठीक है, तो क्राइम अगेंस्ट वुमेन ये टाइटल है। ओके, तो आप as a student editor of your school magazine, ठीक है, आप एक स्टूडेंट एडिटर हैं अपने स्कूल मैगजीन के, तो आपको एक आर्टिकल लिखना है मैगजीन में जो पब्लिश होगा, और उसमें ये मेंशन करना है कि how can youth help in fighting against this evil and this sin. तो जो क्राइम अगेंस्ट वुमेन है, इस इवल या इस सिन को हम कैसे दूर कर सकते हैं, यूथ का क्या योगदान रह सकता है, how youth can help in fighting against this evil and the sin. ठीक है, तो ये भी आपको दो, दो सौ, ढाई सौ के आसपास लिखना था। ठीक है, ये या पर्सनैलिटी प्रोफाइल वाला क्वेश्चन। ठीक है, ये भी 6 मार्क्स का था। सेवन्थ मार्क्स आपका एडिटिंग वाला पैसेज आया हुआ था, 8 मार्क्स का था। इसमें आपको 8 एरर्स होंगे कहीं सेंटेंसेस में, 8-10 सेंटेंस होंगे यहाँ इसके अंदर, और यहाँ पे आपको 8 एरर्स दिख रहे हैं। ठीक है, तो इसको आप पढ़ के आराम से बता सकते थे। Yesterday I go to meet my grandparents in a nearby village. ठीक है, येस्टरडे की बात हो रही है तो आई गो टू मीट नहीं आएगा, बल्कि आई वेंट टू मीट। तो yesterday I went to meet my grandparents in a nearby village, they are delighted. तो येस्टरडे मतलब कल की बात हो रही है, बीते हुए कल की। तो they were delighted on seeing me, they hugged me lovefully. ठीक है, loveful and showered blessing on me, तो लवफुली आना था यहाँ पे। They hugged me lovefully and showered blessings on me, it was such an emotional meeting, such an emotional meeting, इसने ए लिखा है यहाँ पे, सच एन इमोशनल मीटिंग। ठीक है, तो पहले सेंटेंस में आई वेंट टू मीट आएगा, they are delighted, they were delighted आएगा, they hugged me loveful, lovefully आएगा यहाँ पे, and showered blessing on me, it was such an emotional meeting, it was such an, A की जगह पे एन आएगा, After that we sat together while the grandmother served us with tea and some snacks. ठीक है, इसमें क्या आएगा, इसमें एरर क्या है, इसको आप देख लेना। बाकी later I enjoyed the delicious village food in lunch. Then we sat together and talked for so many things. Talked about, for की जगह पे about आएगा। Talked about so many things. They told me all about village life, its customs and social values. Full stop. They went, they want me to stay for some day. They wanted me to stay for some days. और वहाँ पे wanted, यहाँ पे days. But I had to attend my office, so I came back. ठीक है, तो ये आप अपने इंग्लिश टीचर या खुद से भी आप अगर आपने अच्छे से स्टडी किया इंग्लिश को तो आप आराम से एट बाई एट यहाँ पे कर सकते थे। और यहाँ पे एट एरर्स थे तो आपको एट मार्क्स मिलने वाले थे जस्ट। इस तरह सेक्शन सी था आपका पास, लिटरेचर था, जिसमें देखिए ये मेरे ख्याल में पोएटिक एक्सट्रैक्ट इसने लिया हुआ है। इसके एंड पे कुछ क्वेश्चंस भी होंगे फोर मार्क्स के। इसका बी पार्ट भी था। ठीक है, ये, ये मेरे ख्याल में हाँ ये पोएटिक एक्सट्रैक्ट है, इसका बी पार्ट भी है, ये सिक्स मार्क्स का है। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन था आपका, फोर्टी फिफ्टी वर्ड्स में आपको क्या करना था, आंसर देने थे क्वेश्चंस के। ठीक है, ये आपने इंग्लिश पढ़ा होगा, वहाँ चैप्टर से आए होंगे। Why did Gandhi consider the Champaran episode to be the turning point in his life? फिर ये तीन क्वेश्चन थे नाइन मार्क्स के, three three nine. Question number ten, answer the following questions in one fifty two hundred words. The tiger king, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन लिया गया है, आर में आया था द एनिमी, वहाँ से क्वेश्चन लिया गया है। Question number eleven, one twenty to one fifty words. Question number ten जो है सिक्स मार्क्स का है, इलेवन आपके पास। ये फाइव मार्क्स का है, one twenty to one fifty words का लिखना था, ये आया हुआ है on the face of it. ठीक है, और दूसरा इसका आर भी वहीं से आया हुआ है। ठीक है, तो ये था आज का इंग्लिश का paper, this is series A. और बाकी साथ में पोस्ट करूँगा बी और सी को भी, उनको भी आप देख सकते हो। और साथ में मैं डिस्क्रिप्शन में ये लिंक भी देने वाला हूँ, तीनों पेपर्स आप वहाँ पर से डाउनलोड कर सकते हैं लिंक से। Uh, thank you so much for joining, thanks for watching and have a great day. I hope आपका पेपर अच्छा गया होगा जिनका होगा, और आने वाले जो स्टूडेंट्स हैं अपकमिंग क्लास ट्वेल्थ वो भी अच्छे से तैयारी करेंगे आगे। Thank you so much, have a good day.